नमस्कार न्यूस फोर नेशन देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ रश्मी और वहाँ पहुँचकर उन्होंने देखा कि मरीजों की हालत कैसी है यहाँ तक उन्होंने मरीजों से भी बात की जिसमें मरीजों की द्वाड़ा यह कहा गया है कि उन्हें आप ऑक्सिजन की कमी हो रही है वहाँ पे ऑक्सिजन मुहया नहीं करवाया जा रहा है तो वहीं जब पूरी तढ़ा से फेल दिखाई दे रही है, अस्पताल में किसी भी तढ़ा के कोई इंतजाम नहीं है, मडीज जो हैं लाचार हैं, उन्होंने कई मडीजों से बात की हैं, सभी ने अपनी बात उनके सामने रखी, सभी अपनी वेथा उनके सामने सुनाया कि वहाँ पर किस पोड़ी जाते हैं उनके वीडियो के साथ बहुत सारी शिकायते मिली कि यहां पर ऑक्सीजन लोगों को नहीं दिया जा रहा है इलाज नहीं हो रहा है तो मैं सोचा स्वर्ण जाके देखू और जो जंता ने शिकायत किया पेशन ने वो सही पाया आपको बहुत लोगों को तो अपने से रखके कभी उधर ले जाओ कभी तो कभी अभी वह मैंने भेजा कोई चेंटर में लेकिन यहां कि स्थिति बत से बत्तर है यह जब मेडिकल कॉली हॉस्पिटल का यह हाल है तो और हस्पिटल का आप सोच सकते हैं क्या है हम तो मानी मुखमंत्री से कहेंगे स्वास नहीं दे रही है मैं कहूंगा मानी मुखमंत्री को आप खुद कम्यूटी बना के जाच किजिए और सुना तक प्रधान सची प्रते मम्रित हुए थे इसकी हालत तो यह है एक प्रखंड के कार्या हॉस्पिटल से भी बत्तर रिश्तिति है अभी प्रभाई दॉक्टर गॉर फिर इलाज कैसे होगा यह तो बहुती स्थिती खराब है मैं तो भी यहां से निकल के जाओंगा स्वास्पंद्री से बात करूँगा कि सहाब यह भागलपूर मेडिकल कॉल हॉस्पिटल के हालत जाके पता लगा यह कमिटी बनाई है और इलाज को दुरुस्त करने का काम की सिलिंडर काफी संख्या में वहीं फेस्बूक और सोसल मीडिया से माध्यम से जुबा यहां पर प्लांट लगवान की मान करना है भाई प्लांट ऑक्सिजन पहले मुहया तो कराई यह लोगों और मिलती होगी अभी अभी लोगों ने बोला कि ऑक्सिजन नहीं मिल रहा है ज सरसे जंता को आप छोड़ दीजेगा मौत के कागार पर यह बिलकुल नहीं चलेगा इसलिए मैं अभी जाकर स्वास मंत्री से बात करूंगा इस पर सग्यान में